नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आज हम जानने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान टांगों में ऐंठन, टांगों में झनझनाहट, तेज दर्द और पैरों में सूजन क्यों आती है, इसकी क्या वजह होती है। काफ़ी सारी ये प्रॉब्लम गर्भवती महिलाओं को फेस करनी पड़ती है और वो ये भी चाहती है कि इसका कुछ सॉल्यूशन निकल जाए, इसका कुछ उपाय हो जाए तो हमें बहुत ही राहत मिलेगी। तो अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम गर्भावस्था के दौरान हो रही है तो ये वीडियो आपकी बहुत ही हेल्प करेगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, आपसे बस यही रिक्वेस्ट है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास में जो घंटी है उसे दबाकर ऑल बटन पर जरूर प्रेस कर लें। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, इसके रीज़न जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। देखिए, जब आपकी गर्भावस्था धीरे धीरे आगे बढ़ती है, जब आपका दूसरा तिमाही स्टार्ट हो जाता है और तीसरा तिमाही स्टार्ट हो जाता है तो आपका वजन बहुत तेज़ी से बढ़ता है, क्योंकि बच्चे का भी वजन बढ़ता है, साथ ही आपका भी वजन तेज़ी से बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से आपके पैरों पे दबाव पड़ता है, टांगों पे दबाव पड़ता है और आपकी जो मांसपेशियां होती हैं टांगों की, तो वो बहुत ज़्यादा थक जाती हैं। आप दिन में काम करती हैं और ऊपर से आपका वजन भी बहुत तेज़ी से बढ़ता है, तो इससे आपकी जो मांसपेशियां होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा थकावट आ जाती है, जिसकी वजह से जब आप रात में सोती हैं तो वो उसमें दर्द होता है, बहुत ज़्यादा ऐंठन होती है, झंझनाहट होती है, इसकी वजह से आप अच्छे से सो भी नहीं पाती हैं, आपकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है, आपकी नींद पूरी नहीं हो पाती है। और काफ़ी सारी गर्भवती महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिनके पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन आती है, टांगों में झंझनाहट तो होती है लेकिन पैरों में भी सूजन आती है। और पैरों में सूजन क्यों आती है? वजन तेजी से बढ़ता है तो दोस्तों पैरों पर भी दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से सूजन आ जाती है। लेकिन इसका कारण भी हो सकता है, जैसे कि मान लीजिए आप दिन में काम करती हैं, खाना बनाती हैं, अगर आप कंटिन्यू किसी भी स्थान पर ज़्यादा देर तक खड़ी रहेंगी तो दोस्तों सूजन आना पैरों में आम बात है, आपके पैरों में सूजन आ ही जाएगी। तो आपको क्या करना है कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान खास करके दूसरी तिमाही में और तीसरी तिमाही में आपको कभी भी कंटिन्यू किसी भी स्थान पर ज़्यादा देर तक खड़े नहीं रहना है। इससे आपके पैरों में दर्द भी होगा, पैरों में सूजन भी आ जाएगी और टांगों में ऐंठन, झंझनाहट की प्रॉब्लम भी आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो इनसे आप हमेशा बचाव करें। चलिए अब ये जान लेते हैं कि इससे बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहती हैं तो सबसे पहले आपको भरपूर मात्रा में पानी पीना चाहिए। पानी आपको नॉर्मल टेम्परेचर का पीना है। गर्मियों का सीजन शुरू हो गया है तो आपको फ्रिज का पानी नहीं पीना है। फ्रिज का पानी पीने से भी हमें ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो फ्रिज का पानी आपको अवॉइड करना है।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ये है कि आपको एक्सरसाइज करनी है जिससे कि आपकी जो मांसपेशियां हैं वो एक्टिव रहें। आपको एक्सरसाइज करनी है, योगा करना है, व्यायाम करना है, जिससे कि आपके अंदर एकदम एनर्जी बनी रहे और आपकी मांसपेशियां एक्टिव रहें। अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ये है कि आपको दूध भी पीना है। जी हाँ दोस्तों, आपके टांगों में दर्द होता है तो कैल्शियम की कमी होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है, तो आपको भरपूर मात्रा में दूध पीना है जिससे कि आपके बच्चे की हड्डियां भी मजबूत होंगी और आपको पैरों में, टांगों में दर्द की प्रॉब्लम भी कम होगी। तो इसका आपको ध्यान रखना है। और आपको क्या करना है, आपको टांगों में, पैरों में मसाज करनी है। मसाज आपको जैतून के ऑयल से जरूर करनी चाहिए। जैतून का जो तेल होता है जिसे हम ऑलिव ऑयल बोलते हैं वो बहुत ही बेस्ट होता है। आपको शाम को जब आप लेटती हैं, सोने जाती हैं, तो आपको उससे हल्के हल्के हाथों से अपने टांगों पर मसाज जरूर करनी है। इससे आपको बहुत ही रिलीफ मिलेगा। तो गाइस, एक काम आपको और करना है, अगर आपके पैरों में बहुत झंझनाहट होती है, दर्द होता है, तो आपको क्या करना है कि आपको दीवार के सहारे बैठ जाना है या फिर बेड पे बैठ जाना है। पीछे सपोर्ट होना चाहिए और आपको दोनों जो आपकी टांगे हैं उसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर करना है, फिर डाउन करना है, अप करना है, डाउन करना है। ऐसा आपको कम से कम 10 बार करना है। देखना आप ये करेंगे तो आपकी टांगों में जितनी भी ऐंठन होती है उसमें बहुत ही आराम मिलेगा। तो ये आप ज़रूर करें, योगा व्यायाम करें, भरपूर मात्रा में पानी पिए, तो इससे आपको बहुत ही रिलीफ मिलेगा। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे, ये सब वेट बढ़ने की वजह से भी होता है और हार्मोन्स की वजह से भी होता है। तो परेशान मत होइएगा, फिर भी आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अगर हमारी वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास में जो घंटी है उसे दबाकर ऑल बटन पर जरूर प्रेस कर लें। अगर कुछ आपके मन में डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।